हलो फ्रेंज वेलकम टू शिल्पास कीचन इस वीडियो में हमने ओर्यो बिस्किर से केक बनाया है अगर आप भी गर पे ओर्यो बिस्किर से केक बनाना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो को पूरा सरुर देखें इसके लिए जो इंग्रेडियन्स चाहिए वो हमने प्राइ ले लेनी है उसके अंदर नमक डाल देना है और फिर इसके अंदर एक चार या फिर स्टेंड रखते ना है इस खड़ाई को ढगके आपको इसे पाच से दस मिनी तक करम करने कि लिए रखते ना है अब आप जो औरियो बिस्कित लेके आये है उसे आप एक बोल में निकाल दे हमने एक बड़ा और एक छोटा पेकेट औरियो बिस्कित लिया है अगर आपको ज्यादा क्वांटिटी चाहिए तो आप ज्यादा क्वांटिटी के लिए ज्यादा औरियो बिस्कित की इसके अंदर डाल सकते है अब इसके अंदर जो क्रीम है उसे हम अलग कर दे इस तरह से आपको पुरी क्रीम निकाल देनी है अब ये जो बिस्कित है उसे हमें हाथों से क्रश कर देना है अब हम इसके अंदर मिल्क डालेंगे यहां पर हमने आदे से थोड़ा ज्यादा कप मिल्क लिया है अगर आपने ज्यादा क्वांटिटी ली है तो आप उस हिसाब से ज्यादा मिल्क डाल सकते हैं इसे हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे लिक्विट फर्म में बना दे अब आप केक का एक टीन ले लीजिए और इसके अंदर आपको तेल या फिर बटर से ग्रीस कर देना है इसके बाद इसके अंदर हम बटर पेपर रखेंगे अब आपने जो बटर तयार किया है उसके अंदर आप एक आधा चम्मज पेकिंग सोडा डाल दे और इसे अच्छे से मिक्स कर दे यह जो बेटर बन के रेडी है उसे हम टीन के अंदर डाल देंगे और इसके बाद आपको इसे बेक करने के लिए रखना है तो इस तरह से आपको यह आपने बिटर बनाया है उसे 40-45 मिनद तक पेक करने के लिए रखना है और उसके बाद आप इसे चेक करके देखी कि आपका केक तैयार है या नहीं जब तक आपका केक तैयार हो तब तक आप दूसरी तरफ चोकलेट मिल्ड कर दिजिए हमने यहाँ पर थोड़ी डार्क चोकलेट लिए और उसके अंदर बटर डाला है और इसे अच्छे से हमने मिला लिया है तो इस तरह से आपकी मेल्टेट चोकलेट तयार है इसे हम केक पर कवर करने के लिए डेकॉर्ट करने के लिए रेडी करेंगे तो इस तरह से आपका ओर्यो बिस्किट केक बेख होके तैयार हो जाएगा अब हम इसे एक डीस में निकाल देंगे और इसकी एक slice कर देंगे यानि कि बीच में से काट के complete एक slice बनाइंगे और इसके अंदर हमने जो चोकलेट मेल्ट करी थी वो डालेंगे और यहाँ पर हमने जो क्रीम है उसके अंदर milk डालके उससे mix कर दिया है और इससे भी हम इस केक के अंदर एपलाई करेंगे कुछ इस तरह से केक को बीच में से काटके उसके दो हिससे करेंगे और उसके अंदर ये जो हमने सलरी बनाई है वो हम अपलाई करेंगे और इसके बास जो हमने चोकलेट मेल्टिट करी है उसको भी आपको इस तरह से डाल देना है हमने इसे ज्यादा डेकोरेट नहीं किया है अगर आप इसे ज्यादा डेकोरेट करना चाहते है तो आप कर सकते है आपको हमारा ये वीडियो केसा लगा है या आप हमें कमेंट में जरूर बता है अगर आप चेनल में नए हैं तो आप हमारे चेनल को जरूर सस्क्राइब करें थैंक्स फूर वोचिंग